Om Sai Ram, her her mahadev. आज का ratri sandesh. इंसान को अपने हर अच्छे बुरे कर्म का फल भोगना पड़ता है। जैसा जिसका कर्म होगा वैसा ही उसे फल भी ज़रूर मिलेगा। जब भी हमारे साथ कुछ गलत होता है, कुछ बुरा होता है, तब हम ईश्वर को दोष देते हैं कि बाबा मेरे साथ ऐसा क्यों किया। लेकिन भगवान कभी किसी का भाग्य नहीं लिखते। इंसान अपना भाग्य खुद लिखता है अपने कर्मों से। जो पिछले जन्म के बुरे कर्म हैं उनका फल हम इस जन्म में भोगते हैं। लेकिन अगर आज हम मनुष्य जन्म पाकर भी सिर्फ पाप ही पाप की कमाई करते हैं तो आप सोचिए कि उस पाप कर्म का बोझ कैसे उठा पाएंगे, कैसे भोग पाएंगे उन पापों के फल को। क्योंकि पापों का बोझ पहले ही बहुत अधिक है। इस बोझ को और अधिक बढ़ावा मत दीजिए। अपनी खुशी के लिए कभी किसी को दुख मत दीजिए। खुद दुख सह लीजिए, लेकिन हमेशा दूसरों को सुख और खुशी दीजिए। तो आपके जीवन में आपको सुख और खुशी एक दिन ज़रूर मिल जाएगी। लेकिन दूसरों को दुख देकर हम अपने लिए खुशी कभी नहीं पा सकते। जब भगवान हमें बहुत अच्छा देने वाले होते हैं, उससे पहले हमें बहुत बुरे वक्त से गुजरना भी पड़ता है। क्योंकि हम हमेशा यही सोचते हैं कि भगवान जिसको आपने पहले से ही बहुत कुछ दिया है, आप उसे और सुखी करते जाते हो, और जो पहले से ही दुखी है उसे और दुख देते जाते हो। लेकिन भगवान कभी ना किसी को सुख देते हैं, ना कभी किसी को दुख देते हैं। सुख और दुख इंसान को अपने कर्मों के अनुसार मिलते हैं। जो लोग सुख में हैं, जो सुखी हैं, उन्होंने अपने कर्मों से अपने जीवन को सुंदर बनाया है, खुशहाल बनाया है। अच्छे अच्छे कर्मों की कमाई है, नेक कर्मों की कमाई है, तो उनके जीवन में दुख कैसे हो सकता है। लेकिन जो इंसान पिछले पाप कर्म का फल इस जन्म में भोगता है और आगे नए पाप कमाने में जुट जाता है, तो वो जीवन में कभी सुखी नहीं हो सकता। आपने अक्सर देखा होगा कि दूध से दही बनती है और दही से मक्खन निकलता है, लेकिन सबकी कीमत अलग-अलग है, सबकी पहचान अलग है। इसलिए इंसान की पहचान उसके अच्छे कर्मों से होती है, उसके गुणों से होती है। उसी से इंसान की श्रेष्ठता का पता चलता है। इसलिए इंसान को हमेशा सच्चाई के रास्ते पर चलना चाहिए। सच्चाई के रास्ते पर जो इंसान चलता है तो वो एक दिन अपनी मंजिल तक ज़रूर पहुंच जाता है।
सच्चाई के रास्ते पर चलना मुश्किल ज़रूर होता है, लेकिन नामुमकिन नहीं होता। अगर पूरी दुनिया भी आपका साथ छोड़ दे, तब भी आप अकेले खड़े रहिए, सच के लिए लड़ते रहिए, लेकिन कभी झूठ और फरेब का रास्ता मत अपनाइए। धोखे और बेईमानी से कमाया हुआ धन हमें कुछ पल की खुशी ज़रूर देगा, लेकिन उसके बाद जीवन भर का दर्द हमें भोगना होगा। और सच्चाई का रास्ता हमें कुछ पल का दर्द देगा, लेकिन उसके बाद जीवन में सुख ही सुख होगा। इसलिए जो भी हो, जैसे भी हो, इंसान को कभी सच का साथ नहीं छोड़ना चाहिए। जो लोग सच का साथ देते हैं, भगवान उसके हमेशा साथ रहते हैं और वो हमेशा उसका साथ देते हैं। तो ऐसा इंसान कभी जीवन में हार नहीं सकता। जीत मिलने में आपको वक्त लग सकता है, लेकिन एक दिन जीत आपको ज़रूर हासिल होगी और बहुत जल्द वो समय भी ज़रूर आएगा। इंसान के लिए जीतना तब और भी आवश्यक हो जाता है जब लोग आपकी हार का इंतज़ार करते हैं और जब लोग आपसे ईर्ष्या करते हैं, आपकी निंदा करते हैं, तो आपको समझ जाना चाहिए कि आप बिल्कुल सही रास्ते पर हो, क्योंकि इंसान ईर्ष्या और निंदा उसी की करता है जिसकी बराबरी नहीं कर सकता। इसलिए आप खुद को हमेशा व्यस्त रखें, बेकार की बातों में अपने समय को मत बर्बाद करें, क्योंकि हमारा दिमाग हथियार की तरह चलता है। इसलिए हमेशा उसे भर कर रखें, कभी खाली मत होने दें, क्योंकि खाली दिमाग शैतान का घर होता है और जब दिमाग खाली होता है तो उसमें गंदगी और कचरा जमा हो जाता है। लेकिन अगर वो हमेशा भरा रहता है, कुछ ना कुछ सोच विचार चलता रहता है, आप कुछ ना कुछ कार्य उससे लेते रहते हो, तो वो कभी भी आपको गलत रास्ते पर नहीं जाने देगा और कभी भी आप कुछ गलत सोच ही नहीं पाओगे। इसलिए आप हमेशा अच्छा सोचें, अच्छे विचार करें, ऊँची सोच रखें, सकारात्मक सोच रखें, तो आपके जीवन में सब कुछ ज़रूर बदल जाएगा। वक्त सबका बदलता है, एक ना एक दिन आपका वक्त भी ज़रूर बदलेगा। ईश्वर के घर में देर हो सकती है, लेकिन अंधेर कभी कभी नहीं हो सकता। मैं जानता हूँ कि आपका अतीत आपको बार बार दर्द देता है, रुलाता है, लेकिन अतीत को भुला देना ही आपके लिए सबसे अच्छा है, क्योंकि वो अब कभी लौट कर नहीं आएगा। इसलिए आप जितना हो सके खुद को आगे के लिए तैयार करें। अगर जीवन जीना है तो सिर्फ और सिर्फ आगे देख कर चलें, ना कि पीछे मुड़कर देखें। जो हो गया वो बीत चुका है, अब कभी लौट कर नहीं आएगा। और इस डर को अपने मन से बाहर निकाल दें कि अब आपके साथ कुछ भी गलत होगा, अब ऐसा कुछ भी नहीं होगा। जो बुरे कर्म थे, जो बुरा वक्त था, वो गुजर चुका है, अब जीवन में कभी लौट कर नहीं आएगा।
अब आपके जीवन में सब कुछ अच्छा होगा, बहुत बेहतर होगा और ढेर सारी खुशियाँ आपको बहुत जल्द मिलने वाली हैं। जो कुछ इस बुरे समय में आपसे दूर हो गया है, छीन गया है, उससे भी बेहतर बाबा आपको ज़रूर देंगे। अपने ईश्वर पर विश्वास रखें और बाबा का नाम जपते रहें और साईं चरित्र का पारायण आरंभ कर दें। इससे आपको आपके हर सवाल का उत्तर भी मिलेगा और आपका मन भी शांत हो जाएगा और बहुत जल्द सब कुछ बदल जाएगा। सदा खुश रहें, सदा जपते रहें। Om Sai Ram, her her mahadev. शुभ रात्रि मेरे बच्चों।